हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज हम बात करने वाले हैं गर्भावस्था के पाँचवें महीने के बारे में, यानी सत्रहवां सप्ताह से बीसवां सप्ताह के बारे में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट्स आपको जल्द ही मिल जाएँ। तो चलिए अब देखते हैं गर्भावस्था के पाँचवें महीने में क्या-क्या होता है। इस महीने तक पहुँचते पहुँचते त्वचा खिल उठती है और गर्भावस्था का रूप आपके चेहरे पर दमकने लगता है। जैसे जैसे गर्भावस्था का टाइम बढ़ता है वैसे वैसे शरीर में कई तरह के बदलाव होते हैं। गर्भ में शिशु का विकास होने के चलते पेट बढ़ने लगता है, वहीं कुछ शारीरिक परेशानियां भी होने लगती हैं। गर्भावस्था का पांचवा महीना यानी दूसरे ट्राइमेस्टर का दूसरा महीना, ये महीना माँ और बच्चे दोनों के लिए बहुत ही अहम होता है। जानिए इस महीने में माँ को किन चीज़ों का खास ख्याल रखने की ज़रूरत होती है। गर्भावस्था के पांचवें महीने के लक्षण। गर्भावस्था के हर महीने कुछ लक्षण समान होते रहते हैं तो कुछ नए हो सकते हैं। तो चलिए देखते हैं गर्भावस्था के पांचवें महीने में क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं। पहला लक्षण पीठ दर्द होना। गर्भाशय में शिशु का आकार बढ़ने के कारण पीठ के निचले हिस्से में दर्द होने की समस्या आम है। अधिकतर गर्भवती महिलाएं पूरे गर्भावस्था के दौरान पीठ दर्द की समस्या से परेशान रहती हैं। हालांकि गर्भावस्था में गैस और कब्ज की समस्या काफ़ी आम होती है। इस वजह से सिर दर्द की भी शिकायत अक्सर रहती है। दूसरा लक्षण थकान होना। गर्भावस्था के पांचवें महीने में थकान होना आम लक्षण है। जैसे जैसे गर्भ में शिशु का वजन बढ़ेगा, गर्भवती महिला को जल्दी थकान महसूस होगी। तीसरा लक्षण मसूड़ों से खून आना। गर्भावस्था के पांचवें महीने में अधिकतर महिलाओं को मसूड़ों से खून आने की समस्या से जूझना पड़ता है। ऐसा हार्मोनल बदलाव या फिर विटामिन के की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट लक्षण है भूलने की समस्या। गर्भावस्था में हार्मोनल बदलाव के चलते मस्तिष्क पर काफ़ी असर पड़ता है, जिस कारण गर्भवती को भूलने की समस्या हो सकती है।
टखनों में सूजन आना और पैरों में दर्द होना। गर्भावस्था के पाँचवें महीने के दौरान पैरों में दर्द और सूजन होना काफ़ी आम है। गर्भावस्था के दौरान शिशु के पोषण के लिए शरीर में रक्त ज़्यादा बनता है और अक्सर टांगों की नसें ब्लॉक हो जाती हैं, जिस कारण रक्त पैरों से हृदय तक नहीं पहुँच पाता, तब ये लक्षण नज़र आते हैं। अगला लक्षण है सांस लेने में तकलीफ़ होना। प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन बढ़ने के कारण ज़्यादातर गर्भवती महिलाओं को सांस लेने में तकलीफ़ होती है। इसके अलावा वज़न बढ़ने के कारण भी सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। नेक्स्ट है गैस व कब्ज रहना। शरीर में होने वाले तमाम तरह के बदलाव से कब्ज हो सकती है, जिससे गैस की समस्या भी होती है। नेक्स्ट है कभी-कभी चक्कर आना। जैसे जैसे गर्भ में शिशु का विकास होता है, शिशु के लिए पर्याप्त मात्रा में पौष्टिक तत्वों की ज़रूरत होती है। ऐसे में गर्भवती को कभी-कभी कमजोरी महसूस हो सकती है, जिस कारण चक्कर आ सकते हैं। प्रेगनेंसी के पाँचवें महीने में शरीर में होने वाले बदलाव, गर्भावस्था के पाँचवें महीने में बेबी बम्प दिखना शुरू हो जाता है। अब आप इसे संभालने की आदत डाल लें, क्योंकि गर्भ में भ्रूण का आकार बढ़ने के साथ-साथ आपका बेबी बम्प और बढ़ेगा। गर्भाशय का आकार। आपका गर्भाशय बढ़कर एक फुटबॉल के आकार जितना हो जाएगा। यही समय है जब आप अपने पुराने कपड़े छोड़कर विशेष रूप से गर्भावस्था के लिए बनाए गए ढीले ढाले कपड़ों का पहनना शुरू कर दें। पेट पर खिंचाव। पेट बढ़ने के कारण लिगामेंट में खिंचाव आ सकता है, जिससे खिंचाव के निशान आपके पेट पर नजर आ सकते हैं। इन्हें कम करने के लिए आप स्ट्रेच मार्क्स क्रीम का इस्तेमाल कर सकती हैं। हाथों में गर्माहट। आपको अचानक अपनी हथेलियों में गर्माहट का एहसास हो सकता है। यह शरीर में होने वाले रक्त की आपूर्ति के कारण होता है। यही नहीं, इस वजह से हथेलियों पर लाल लकीर भी उभर सकती हैं। बालों में बदलाव। गर्भावस्था के पांचवें महीने में आपके बालों में भी बदलाव महसूस हो सकता है। आप पाएँगी कि अचानक से आपके बाल मोटे हो गए हैं और इनका झड़ना भी कम हो गया है। बहुत भूख लगना। इस महीने गर्भवती महिला को पहले की तुलना से ज़्यादा भूख लग सकती है। एक और जहाँ कुछ महिलाएँ सब कुछ खा लेती हैं, तो वहीं दूसरी ओर कुछ महिलाओं को कोई विशेष चीज़ ही खाने का मन करता है।
तो चलिए आप देखते हैं गर्भावस्था के पाँचवें महीने में बच्चे का विकास और आकार। जैसे कि हमने बताया कि पांचवें महीने में गर्भाशय फुटबॉल के आकार का हो जाता है। इसका मतलब यह हुआ कि गर्भ में बच्चा तेजी से बढ़ रहा है। तो चलिए अब देखते हैं गर्भावस्था के पांचवें महीने में देखभाल कैसे करें। गर्भावस्था का पांचवा महीना गर्भवती महिला के लिए बेहद खास होता है। इसमें जीवन शैली से लेकर खान पान तक का विशेष ख्याल रखना होता है। आप जो भी खा रही हैं, इसका सीधा असर न सिर्फ आप पर बल, बल्कि होने वाले शिशु पर भी पड़ता है। गर्भावस्था के पांचवें महीने में आपको कैसा महसूस होता है? आपको पीठ दर्द की समस्या होने लगती है। आप ज़्यादा देर खड़े होने पर थका हुआ महसूस करने लगेंगे। आपके दांतों में और आंखों में बदलाव आने लगता है। आपके शरीर में रक्त परिसंचरण में परिवर्तन आने लगता है। आपको बार बार मूत्र आने लगता है। गर्भ का आकार बढ़ रहा है, जो आपके मूत्राशय पर दबाव डाल सकता है। आपके स्तनों को स्तनपान के लिए तैयार करने में एक पीले रंग के तरल पदार्थ, जिसे कोलेस्ट्रम कहा जाता है, वो स्तनों में बनना शुरू हो जाता है। बच्चे की गतिविधियों का एहसास गर्भवती महिलाओं को पहली बार पांचवें महीने में हो जाता है। तो चलिए आप कुछ खाद्य पदार्थों के बारे में जान लेते हैं, जिन्हें गर्भावस्था में ज़रूर खाना चाहिए। पहला, ज़्यादा से ज़्यादा तरल पदार्थ लें। ध्यान रहे कि अब आपको दो लोगों का ख्याल रखना है, एक अपना खुद का और दूसरा गर्भ में पल रहे शिशु का। इसलिए खुद को हाइड्रेटेड रखें और ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। प्रोटीन से भरपूर खाद्य पदार्थ खाएं। बच्चे के विकास के लिए प्रोटीन ज़रूरी है। एक स्वस्थ गर्भावस्था के लिए दूसरी और तीसरी तिमाही में 21 ग्राम अतिरिक्त प्रोटीन लेने की सलाह दी जाती है। इसलिए आपके खान पान में प्रोटीन युक्त भोजन शामिल करें। इसके लिए दाल, पनीर, सोयाबीन, अंडा आदि का सेवन कर सकते हैं। अपने खान पान में सलाद को शामिल ज़रूर करें। इससे आपको फाइबर मिलेगा, जिससे कब्ज जैसी समस्या दूर होगी। सलाद के तौर पर आप गाजर, टमाटर व खीरे जैसी सब्जियों को शामिल कर सकती हैं। ध्यान रहे कि आप सब्जियों को खाने से पहले अच्छी तरह से धो लें। फल खाएं। गर्भावस्था में फलों का सेवन करना बहुत ही अनिवार्य है। इसमें भरपूर रूप से विटामिन, खनिज और फाइबर होता है, जो गर्भवती महिलाओं के लिए ज़रूरी है।
आप सेब, केला, संतरा व कीवी जैसे फलों को अपने खान पान में शामिल कर सकती हैं। हरी सब्जियां लें, भले ही बहुत सारी सब्जियां रोज़ाना खाकर आप उब जाएं, लेकिन अपने नन्हे के लिए ज़रूर खाएं। आयरन की आपूर्ति के लिए आप पालक व ब्रोकली का सेवन करें। आप चाहें तो कुछ सब्जियों की स्मूदी बना सकती हैं। साबुत अनाज। गर्भावस्था में साबुत अनाज का सेवन फ़ायदेमंद होता है। इसमें आप गेहूं, चावल, कॉर्न व ओट्स शामिल कर सकती हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं कि गर्भावस्था के पाँचवें महीने के दौरान अपने रैशेस का कैसे ख्याल रखें। गर्भावस्था में गर्मी के कारण आपको बगल और स्तनों के आसपास रैशेस की समस्या हो सकती है। इनसे राहत पाने के लिए शावर लेना आपके लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है। बाईं ओर करवट लेकर सोएं, क्योंकि जब आपका पेट बढ़ रहा है इसलिए सामान्य अवस्था में सोना कठिन हो सकता है। आप बाईं ओर करवट लेकर सोएं, जो कि आपके और शिशु दोनों के लिए फायदेमंद है। ढीले ढाले कपड़े पहने। अब बढ़ते पेट के कारण आपको बिल्कुल ढीले ढाले कपड़े पहनने चाहिए। फाइबर युक्त भोजन खाएं। इस दौरान गर्भवती को कब्ज की समस्या रहती है। इससे राहत पाने के लिए फाइबर युक्त भोजन खाना अनिवार्य है। पोस्चर का ध्यान रखें। जब भी घर पर रहें, अपने उठने, बैठने आदि के पोस्चर का ख्याल रखें। ज़्यादा लंबे समय तक खड़े ना रहें। काम करने के दौरान बीच-बीच में ब्रेक लेकर आराम करते रहें। दिन के समय थोड़ी देर सोना फ़ायदेमंद रहता है। अपने बच्चे से बात करें। गर्भ में पल रहे बच्चे से आप बात करें। आप हैरान रह जाएंगी जब आपकी आवाज़ सुनकर आपका बेबी किक के रूप में प्रतिक्रिया देगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करिए और comment ज़रूर करिए। और आपसे निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को SBSCRIBE कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो प्लीज़ हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं ऐसी ही नई वीडियो के साथ। Thank you so much.